हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये Ghatna Chakra Polity का डिस्कशन है जिसमें आज का टॉपिक है संसद के तहत rajya sabha. Rajya sabha के बारे में DISCUSS करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को एनालिसिस करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। संसद के उच्च सदन को rajya sabha कहते हैं। संसद के उच्च सदन को क्या कहते हैं? rajya sabha कहते हैं। तो निम्न सदन को क्या कहते हैं, कमेंट करके बताइएगा। इस सदन की यानी उच्च सदन की अधिकतम सदस्य संख्या 250 निर्धारित की गई है। उच्च सदन यानी rajya sabha की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई है? 250। अनुच्छेद 80 के अनुसार अगर बात करें तो rajya sabha राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के 238 से अनधिक यानी 238 से अधिक नहीं होनी चाहिए। 238 से अनधिक निर्वाचित तथा राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत 12 सदस्यों से मिलकर बनेगी। वर्तमान में 12 मनोनीत और 233 निर्वाचित सदस्यों सहित rajya sabha की कुल सदस्य संख्या 245 है। राष्ट्रपति के द्वारा नामांकित किए जाने वाले सदस्य ऐसे व्यक्ति होंगे जिन्हें साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव हो। तो राष्ट्रपति वैसे 12 सदस्यों को मनोनीत करते हैं जो साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखते हों। rajya sabha में प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधियों का निर्वाचन उस राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा किया जाता है। rajya sabha के लिए निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के द्वारा किया जाता है। rajya sabha का विघटन नहीं होता है, यह एक अस्थायी सदन है। rajya sabha के यथासंभव निकटतम एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इस प्रकार इसके सदस्यों का कार्यकाल छह वर्षों का होता है, सिक्स इयर्स का होता है। rajya sabha का सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। rajya sabha का सभापति rajya sabha का सदस्य नहीं होता है। भारत का उपराष्ट्रपति rajya sabha का पदेन सभापति होता है। जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है तो उसे rajya sabha के सभापति के रूप में कोई वेतन या भत्ता नहीं मिलता। इस अवधि में वह राष्ट्रपति को मिलने वाले वेतन और भत्ते जो है प्राप्त करता है। rajya sabha अपने सदस्यों में से एक उपसभापति चुनती है। उपसभापति अपना त्याग पत्र सभापति को देता है। उपसभापति को rajya sabha बहुमत से बहुमत से पद से उसे हटा सकती है। जब सभापति का पद रिक्त हो तो उपसभापति उस पद के कर्तव्यों का पालन करेगा। जब उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन हो तब वह सभापति के रूप में पीठासीन नहीं होंगे। rajya sabha में राज्यों को प्रतिनिधित्व उनकी संख्या के अनुपात में दिया गया है। 2003 में लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन के माध्यम से यह व्यवस्था की गई कि कोई भी व्यक्ति rajya sabha के लिए कहीं से भी चुनाव लड़ सकता है, चाहे वह किसी भी राज्य के संसदीय क्षेत्र का पंजीकृत मतदाता हो। अनुच्छेद 312 के तहत अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन rajya sabha की एकांतिक शक्ति है। भारत के संघ राज्य क्षेत्रों में से मात्र तीन संघ राज्य क्षेत्र के प्रतिनिधि rajya sabha में शामिल होते हैं। भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची में rajya sabha के लिए राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में सीटों के आवंटन का प्रावधान उल्लेखित है। संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत यदि rajya sabha अपने उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई, याद रखिए कम से कम दो तिहाई बहुमत से ऐसा संकल्प पारित करे कि राज्य सूची के किसी विषय पर विधि बनाना राष्ट्रीय हित में आवश्यक है, तो संसद उस विषय पर विधि बना सकती है, कानून बना सकती है। परंतु यह प्रस्ताव एक वर्ष से अधिक समय तक अस्तित्व में नहीं रहता है। अनुच्छेद 250 के अनुसार अगर बात करें तो आपात की स्थिति में, आपातकाल की स्थिति में संसद को राज्य सूची में उल्लेखित किसी विषय के संबंध में भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए कानून बनाने की शक्ति होती है, परंतु आपातकाल के समाप्ति के बाद छह माह की अवधि से अधिक यह प्रावधान जो है, यानी जो बनाया गया जो मतलब कानून है, वो छह महीने से अधिक जो है नहीं रहता है जब आपातकाल समाप्त हो जाता है तब। अनुच्छेद दो सौ बावन आर्टिकल 252 के अनुसार दो या दो से अधिक राज्यों के विधानमंडल एक प्रस्ताव पारित कर यदि संसद से अनुरोध करे कि राज्य सूची के विषयों पर संसद के द्वारा कानून बनाया जाए तो संसद उन राज्यों के संदर्भ में उन विषयों पर कानून बना सकती है। अनुच्छेद दो सौ तिरपन के अनुसार संसद को किसी अन्य देश या देशों के साथ संधि या समझौते को लागू करने के उद्देश्य से किसी भी विषय पर कानून बनाने का अधिकार है। पहला प्रश्न है, rajya sabha की निश्चित सदस्य संख्या क्या है? rajya sabha की निश्चित सदस्य संख्या क्या है? तो याद रखिएगा 250, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। rajya sabha की निश्चित अधिकतम सदस्य संख्या 250 है, जिसमें राज्यों या संघीय क्षेत्रों से दो अड़तीस से अनधिक सदस्य और राष्ट्रपति के द्वारा साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र से मनोनीत 12 सदस्य हो सकते हैं। वर्तमान में rajya sabha में कुल 245 सदस्य हैं, जिसमें 225 सदस्य राज्य विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा एवं 8 संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा एकल संक्रमणीय मत पद्धति से अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं, जबकि 12 सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। सेकंड प्रश्न है, rajya sabha में प्रतिनिधित्व में शामिल है। rajya sabha में प्रतिनिधित्व में शामिल है। rajya sabha में प्रतिनिधित्व में शामिल है, बताइए उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी डी ऑप्शन। तो अगर बात करें तो rajya sabha में देखिए, अगर बात करें तो rajya sabha में अधिकतम सदस्य संख्या कितना हो सकता है? 250, जिसमें राज्यों संघीय क्षेत्रों से 238 और राष्ट्रपति के द्वारा साहित्य, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में 12 सदस्यों को जो है मनोनीत करने का अधिकार दिया गया है। प्रश्न संख्या थर्ड है, rajya sabha में होते हैं। rajya sabha में कितने सदस्य होते हैं? rajya sabha में 250 सदस्य होते हैं, जिनमें से 12 सदस्य भारत के राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। संविधान के अनुच्छेद 80 वन के उपखंड क और ख के अनुसार राज्यों के और संघ राज्य क्षेत्रों के 238 से अधिक, मतलब कि अधिक नहीं होना चाहिए, 238 से अधिक प्रतिनिधियों और राष्ट्रपति के द्वारा नाम निर्देशित किए जाने वाले 12 सदस्यों से मिलकर rajya sabha बनेगी। फोर नंबर है, प्रश्न संख्या फोर, rajya sabha में राज्यों को प्रतिनिधित्व निम्नांकित में से किस आधार पर दिया जाता है? rajya sabha में राज्यों को प्रतिनिधित्व निम्न, निम्नांकित में से किस आधार पर दिया जाता है? याद रखिएगा, सही जवाब क्या होगा कमेंट में बताइए। तो उनकी संख्या, जो जनसंख्या है, पॉपुलेशन है, उनकी जनसंख्या के अनुपात में स्थान जो है दिया जाता है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में अगर बात करें, rajya sabha में राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों को प्रतिनिधित्व उनकी जनसंख्या के अनुपात में दिया गया है। इस प्रकार किस राज्य से rajya sabha में कितने सीटें होंगी, इसका निर्धारण संविधान की चौथी अनुसूची में कर दिया गया है, तो चौथी अनुसूची याद रखिएगा। प्रश्न संख्या फाइव है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन है, पहला है संघ राज्य क्षेत्रों का rajya sabha में प्रतिनिधित्व नहीं होता। दूसरा है निर्वाचन झगड़ों का निर्णय करना मुख्य निर्वाचन आयुक्त के अधिकार क्षेत्र में है। तीसरा है भारत के संविधान के अनुसार संसद में केवल lok sabha और rajya sabha होती है। इसमें जो सही है कोई भी सही नहीं है, तीनों स्टेटमेंट गलत हैं, डी ऑप्शन।
इसके बारे में अगर बात करें तो संघ राज्य क्षेत्रों का rajya sabha में प्रतिनिधित्व होता है। दिल्ली के लिए तीन, पुडुचेरी के लिए वन और जम्मू कश्मीर के लिए चार rajya sabha सीट है। निर्वाचन संबंधी जो झगड़े हैं, निर्वाचन से संबंधित जो झगड़े होते हैं, इनका निर्णय करना न्यायपालिका के अधिकार क्षेत्र में आता है। संविधान के अनुच्छेद 79 के अनुसार संसद के तीन अंग राष्ट्रपति, lok sabha और rajya sabha हैं। सिक्स नंबर है, rajya sabha के सदस्य चुने जाते हैं। rajya sabha के जो सदस्य होते हैं, मेंबर होते हैं, चुने जाते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा। rajya sabha के जो सदस्य चुने जाते हैं राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा, ऑप्शन ए। अनुच्छेद अस्सी चार के अनुसार rajya sabha के सदस्य राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के आधार पर एकल संक्रमणीय मत के द्वारा चुने जाते हैं। सेवन नंबर है, निम्नलिखित में से rajya sabha के विषय में कौन सही है? rajya sabha के विषय में कौन सही है? तो देखिए, इसमें अगर बात करें तो rajya sabha के जो विषय में जो स्टेटमेंट सही है, जैसे पहला है यह भंग नहीं की जा सकती है, दूसरा इसका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, तीसरा प्रत्येक दो वर्ष बाद इसके एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है, चौथा इसके सदस्य पच्चीस वर्ष से कम आयु के नहीं होंगे। इनमें जो सही है पहला है और तीसरा, ठीक है, यह भंग नहीं की जा सकती है और प्रत्येक दो वर्ष के बाद इसके एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है। पहला और तीसरा स्टेटमेंट rajya sabha के संदर्भ में सही है, सी ऑप्शन। rajya sabha एक अस्थायी सदन है, इससे भंग नहीं किया जा सकता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल सिक्स इयर्स का होता है। प्रत्येक दो वर्ष के बाद इसके एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है। इसके सदस्यों की आयु कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए। एट नंबर है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन दूसरे को कारण कहा गया है। पहला अभिकथन, rajya sabha का विघटन नहीं होता है, कारण उसके एक तिहाई सदस्य जो होते हैं हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त हो जाते हैं। इन दोनों में से जो सही है आपको बताना है। देखिए इसमें ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में अगर बात करें तो rajya sabha, देखिए याद रखिएगा, rajya sabha एक अस्थायी सदन होता है, इसे भंग नहीं किया जा सकता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल सिक्स इयर्स का होता है। प्रत्येक दो वर्ष पर इसके एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है। और rajya sabha के सदस्यता ग्रहण करने के लिए आयु कितना होना चाहिए? तो कम से कम तीस वर्ष। नाइन नंबर है, rajya sabha के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? rajya sabha के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है?
तो सही जवाब हो जाएगा सिक्स ईयर्स, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। अनुच्छेद तिरासी वन के अनुसार rajya sabha का विघटन नहीं होगा, यानी यह एक अस्थायी सदन है। rajya sabha के सदस्यों का कार्यकाल सिक्स इयर्स का होता है। इसके यथासंभव निकटतम एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं। दस नंबर है, rajya sabha के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? rajya sabha के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा इसके एक तिहाई जो मेंबर होते हैं, सदस्य होते हैं, प्रत्येक दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं। ग्यारह नंबर है, rajya sabha के सदस्य चुने जाते हैं कितने वर्षों के लिए? rajya sabha के सदस्य चुने जाते हैं सिक्स इयर्स के लिए, छह वर्षों के लिए। बारह नंबर है, rajya sabha को अस्थायी सदन कहते हैं क्यों? rajya sabha को अस्थायी सदन क्यों कहते हैं बताइए? rajya sabha को अस्थायी सदन कहते हैं क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता, इसे समाप्त नहीं किया जा सकता। तेरह, हमारे संविधान के अनुसार rajya sabha का कार्यकाल कितने वर्षों का हो जाता है? हमारे संविधान के अनुसार rajya sabha का जो कार्यकाल है कितने वर्षों का होता है? तो समाप्त होने का विषय नहीं है, यानी rajya sabha विघटित नहीं होता है, तो डी ऑप्शन। चौदह नंबर है, rajya sabha को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? rajya sabha को भंग करने का जो अधिकार है किसे दिया गया है? तो rajya sabha को भंग करने का जो अधिकार है उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी डी ऑप्शन। पंद्रह नंबर है, rajya sabha से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही है? rajya sabha से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा rajya sabha का विघटन नहीं होता है, ऑप्शन ए जो है सही है। rajya sabha अस्थायी सदन है, इसका विघटन नहीं होता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल सिक्स वर्ष का होता है। यथाशक्य एक तिहाई सदस्यों का अप्रत्यक्ष निर्वाचन राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा प्रत्येक दो वर्ष पर होता है। साथ ही उपराष्ट्रपति rajya sabha का पदेन सभापति होता है तथा महान्यायवादी को संसद के दोनों सदनों में बोलने का अधिकार प्राप्त है। सोलह, rajya sabha को कैसे भंग मतलब कि किया जा सकता है, यानी rajya sabha कैसे भंग होती है? rajya sabha कैसे भंग होती है, इसका सही जवाब क्या होगा? rajya sabha भंग ही नहीं होता है, यानी उपयुक्त में से कोई नहीं, डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। सत्रह नंबर है, rajya sabha किसके द्वारा भंग की जा सकती है? rajya sabha किसके द्वारा भंग की जा सकती है?
rajya sabha किसके द्वारा भंग की जा सकती है? तो किसी के द्वारा भी नहीं, यानी डी ऑप्शन उपयुक्त में से किसी के द्वारा नहीं, डी ऑप्शन। rajya sabha का विघटन नहीं होता है, ध्यान में रखिएगा। इसका कार्यकाल सिक्स इयर्स का होता है। प्रत्येक दो वर्ष पे कितने तिहाई सदस्य आ, मतलब कि हट जाते हैं, तो आपको कमेंट करके बताना है। अठारह नंबर है, राष्ट्रपति के द्वारा rajya sabha में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं? महत्वपूर्ण सवाल है, बहुत बार पूछा गया, ध्यान में रखिएगा। राष्ट्रपति के द्वारा rajya sabha में कितने सदस्यों को, कितने व्यक्तियों को मनोनीत किए जाते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बारह। अनुच्छेद अस्सी वन क और अनुच्छेद अस्सी तीन के अनुसार राष्ट्रपति के द्वारा rajya sabha में बारह व्यक्ति जो है मतलब मनोनीत किए जाते हैं, जिन्हें साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव प्राप्त हो। उन्नीस, राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है। राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है rajya sabha में बारह सदस्य को, यानी डी ऑप्शन। बीस नंबर है, rajya sabha के सदस्य बनने के लिए अर्हताओं के संदर्भ में निम्नलिखित अभिकथनों पर विचार कीजिए और उसके नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव कीजिए। rajya sabha के सदस्य बनने के लिए अर्हताओं के संदर्भ में कुछ कथन है, बताइए कौन कौन से सही हैं। rajya sabha के सदस्य बनने के लिए व्यक्ति को तीस वर्ष का होना जरूरी है, बिल्कुल सही। जहां से अभ्यर्थी को निर्वाचित किया जाना है उस राज्य की मतदाता सूची में मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए, ऐसा बात नहीं है। राज्य के अंतर्गत लाभ का पद धारित नहीं होना चाहिए, यानी पहला और तीसरा सही है, बी ऑप्शन। दिए गए अभिकथनों में अभिकथन दो गलत है। rajya sabha के लिए लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार व्यक्ति का नाम किसी भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए। सिक्स अप्रैल 2003 से पहले यह आवश्यक था कि प्रत्याशी का नाम जिस राज्य की मतदाता सूची में हो वहीं से rajya sabha का ये चुनाव लड़ सकता है, लेकिन 2003 के संशोधन अधिनियम के द्वारा इसमें पारित कर दिया गया, यानी अब उसी राज्य की मतदाता सूची में नाम होना कोई आवश्यक नहीं है। इक्कीस नंबर है, rajya sabha के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु है। rajya sabha के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु कितनी है? तो देखिए, lok sabha के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम जो आयु है वो कितना है कमेंट में बताइएगा। यहाँ पे rajya sabha के लिए पूछा गया है तो याद रखिएगा व्यक्ति को तीस वर्ष का होना जरूरी है, तो बी ऑप्शन। भारत की संसद राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनती है। निचले सदन को lok sabha और उच्च सदन को rajya sabha कहते हैं। rajya sabha के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु थर्टी इयर्स है, यानी तीस साल है।
इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में बचे हुए प्रश्नों को कवर करेंगे। आप अपना प्रतिक्रियाएं देते रहें, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप लोग ज्वाइन कीजिए और प्लीज हमें सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अभी के लिए इतना ही। Thank you.